मलिका अस्पताल में बेड पर लेटे हुए तड़प रही है। वो गर्भवती है। बेड के पास उसका पति रमेश खड़ा है। आह आह, रमेश दर्द से मेरा पेट फटा जा रहा है।
थोड़ा सा सह लो मल्लिका, डॉक्टर साहब सब कुछ ठीक कर देंगे।
डॉक्टर साहब कुछ टेस्ट करने के बाद रमेश से कहते हैं,
देखिए आपकी पत्नी की हालत बहुत खराब है। उन्हें कोई बड़े अस्पताल में ले जाना होगा, नहीं तो बच्चा और माँ दोनों मर सकते हैं।
नहीं नहीं, ये मैं नहीं होने दे सकता, लेकिन बड़ा अस्पताल तो बहुत दूर है, देश के दक्षिण भाग ओडिशा में है।
हाँ, train में तत्काल टिकट करवा लीजिए, दो दिन में पहुँच जाएँगे।
लेकिन रमेश को तत्काल की टिकट नहीं मिली। रमेश ने जनरल का टिकट करवा लिया और अपनी प्रेग्नेंट बीवी को लेकर स्टेशन चला गया। मैं ठीक तो हो जाऊँगी ना, मेरे बच्चे को कुछ होगा तो नहीं।
नहीं मल्लिका, डॉक्टर साहब ने कहा है कि अस्पताल बहुत बड़ा है, देश भर के लोग वहाँ इलाज करवाने जाते हैं।
लेकिन हमें तो कंफर्म टिकट ही नहीं मिली। मैं इस अवस्था में दो दिन बिना सोए कैसे जाऊँगी?
वही तो चिंता है, लोगों से बात करके देखना पड़ेगा।
पास ही में एक मजदूर खड़ा हुआ था। उसने कहा,
कोई अपना जगह नहीं छोड़ेगा साहब, ये दुनिया बहुत स्वार्थी हो गया है। खैर, मैं भी जा रहा हूँ इस train से, कुछ काम हो तो बताना।
समय पर train स्टेशन पर आ गई। सब लोग जल्दबाजी में train में चढ़ गए और train चलने लगी। रमेश मलिका को लेकर उस बोगी में गया जहाँ ज़्यादा पैसे देकर लोग सोते हुए सफ़र का आनंद लेते हैं। रमेश ने एक आदमी से कहा,
साहब, मेरी बीवी गर्भवती है, उसके पेट में बहुत दर्द है, उसे सोने के लिए थोड़ा सा जगह देंगे क्या?
ये सुनकर वो आदमी गुस्सा हो गया।
यह देखो, पाँच मिनट हुआ नहीं कि भिखारी का बच्चा चला आया। ए सुन, मैंने ज़्यादा पैसे देकर ये सीट बुक किया है, इसमें तेरी बीवी को क्यों जगह दूँ? जा भाग यहाँ से।
अरे, तुम जैसे लोगों के लिए ही तो train बदनाम है। तुम लोग बस अमीरों को परेशान करना जानते हो। सभी ने रमेश और उसकी बीवी का बहुत अपमान किया। रमेश अपनी बीवी को लेकर जनरल बोगी में चला गया, जहाँ ठीक से खड़े होने की भी जगह नहीं थी। आ, मेरे पेट में फिर दर्द हो रहा है, मैं खड़ी नहीं हो पा रही हूँ।
थोड़ा सा इंतज़ार करो मल्लिका, टीटी साहब को आने दो, मैं उनसे बात करके देखता हूँ।
कुछ देर बाद टीटी टिकट चेक करने के लिए आया। रमेश ने उससे सब कुछ खुलकर कहा। टीटी बोला,
ये तुम्हारे बाप का train है क्या? हाँ, यहाँ मुफ़्त में कुछ नहीं होता है। मेरे पास एक बेड है, लेकिन उसके लिए तीन हज़ार रुपए लगेंगे।
तीन हज़ार रुपए, लेकिन इतना पैसा तो मेरे पास नहीं है साहब।
तो फिर बेड के बारे में भूल जाओ। पता नहीं कहाँ कहाँ से चले आते हैं गरीब के बच्चे।
टीटी चला गया। मलिका खड़ी रही। रमेश उसके पास खड़ा रहकर उसे सहारा देता रहा। इतने में मलिका का पेट बहुत ज़्यादा दुखने लगा। वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगी। आह आह आह। तभी वो मजदूर वहाँ आया। स्टेशन में जो रमेश के पास खड़ा था, उसने कहा,
भाभी जी को तकलीफ़ हो रही है ना, मैंने बहुत मुश्किल से एक सीट का इंतज़ाम किया है, आइए भाभी जी को बैठा दीजिए।
मलिका उस सीट पर जाकर बैठ गई।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, किसी ने हमें सीट नहीं दिया।
अरे एक गरीब के मुश्किल वक्त पर एक गरीब ही तो काम आता है। मैं भी जा रहा हूँ अस्पताल इलाज करवाने।
भगवान करे कि आप स्वस्थ हो जाएँ। हम गरीबों का एक भगवान ही तो है।
इतने में train एक बार ज़ोर से हिल गई, जैसे मानो भूकंप आया हो। अरे ये क्या हुआ? भूकंप आया क्या?
नहीं भाभी जी, चिंता मत कीजिए, ये train ऐसी ही है, बहुत पुराना train है ना, बार बार कांप उठती है।
आप अस्पताल जाते रहते हो क्या?
हाँ हाँ मुझे तो साल में दो बार जाना ही पड़ता है।
ऐसे ही बातचीत चलती रही। उधर train एक बड़े स्टेशन पर घुसने वाली थी। train के दो ड्राइवर हाथ में फ़ोन लेकर स्टेशन मास्टर से कांटेक्ट करने की कोशिश करने लगे।
Hello platform number five clear है ना? हेलो हेलो
लेकिन दूसरी ओर से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया।
रिस्पॉन्स क्यों नहीं आ रहा है? हेलो हेलो train दो मिनट में पाँच नंबर प्लेटफॉर्म पर घुस जाएगी। लाइन क्लियर है ना? हेलो
लेकिन लाइन में कुछ खराबी के कारण स्टेशन मास्टर के पास ये संदेश पहुँच नहीं पाया। उधर पाँच नंबर प्लेटफॉर्म के आगे एक मालगाड़ी खड़ी हुई थी। मालगाड़ी के ड्राइवर को भी कुछ संदेश नहीं मिला और लाइन में कुछ गड़बड़ी के कारण सिग्नल ग्रीन हो गया। इस यात्री भरी train के ड्राइवर्स ने ग्रीन सिग्नल देखा।
सिग्नल तो हरा है। चलो प्लेटफॉर्म पर train घुसा देते हैं।
ड्राइवर ने train को पाँच नंबर प्लेटफॉर्म की ओर मोड़ दिया। उधर सभी यात्री आराम से सो रहे थे। कोई अखबार पढ़ रहा था तो कोई खाना खा रहा था। मलिका को बहुत ज़ोर से टॉयलेट आई। मुझे बाथरूम जाना है। ये बोलकर मलिका उठ गई और बाथरूम में घुस गई। तभी train के ड्राइवर ने सामने मालगाड़ी को देखा।
अरे बाप रे, सामने मालगाड़ी है। ब्रेक मारो ब्रेक मारो।
ड्राइवर ने ब्रेक तो मारा, लेकिन train की रफ्तार बहुत ज़्यादा थी। ब्रेक मारकर भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। इस train ने मालगाड़ी को धक्का मार दिया और पूरी की पूरी train पलट गई। मलिका बाथरूम में थी। बाथरूम टूट गया और वो बाथरूम से एक झटके में पास ही के एक खेत में गिर गई। उसके सिर पर चोट लगी और वो बेहोश हो गई। लेकिन बाकी यात्री train के अंदर ही फंस गए। कोई train के नीचे दबकर मर गया। किसी का हाथ शरीर से अलग हो गया तो किसी का पैर। सभी दर्द के मारे तड़पने लगे।
बचाओ, हमें बचाओ। आ,
मुझे कोई बचा लो, मेरे बच्चे मेरा इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन कौन किसे बचाएगा? चारों तरफ़ खूनी खून बहने लगा। चारों ओर से रोने और चीखने चिल्लाने की आवाज़ आने लगी। दोनों ड्राइवर तो वहीं पर मर गए। रमेश का एक हाथ शरीर से अलग हो गया। उसने आसपास देखा तो वो मजदूर मरा पड़ा था। रमेश को रोना आ गया।
आपने हमारी कितनी मदद की और ये क्या हुआ आपको? मल्लिका मल्लिका कहाँ है?
रमेश ठीक से खड़ा नहीं हो पाया, लेकिन किसी भी तरह एक हाथ की मदद से वो train से बाहर आया। वो मलिका को ढूँढने लगा।
मल्लिका मल्लिका, कहाँ हो तुम? मुझे आवाज़ दो, मल्लिका।
रमेश की चीख किसी ने नहीं सुनी। उसने देखा चारों ओर लोग चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं। इतने में रमेश ने देखा एक आदमी train के अंदर से उसकी ओर हाथ बढ़ाए हुए उसे पुकार रहा है।
मुझे बचाओ, मुझे खींचो, मुझे बचाओ।
ये वही आदमी है जिसने मलिका को जगह नहीं दी थी, जिसने रमेश का अपमान करके भगा दिया था। लेकिन रमेश इंसान था, उसके पास दिल था। उसने उस आदमी को बचाने के लिए अपना हाथ बढ़ा दिया और बहुत मुश्किल से उस आदमी को खींच लिया। लेकिन उसके पास एक ही हाथ था, इसीलिए वो अपना बैलेंस ठीक नहीं रख पाया और train के अंदर गिर गया। वो आदमी उसके ऊपर गिरा और train का एक हिस्सा टूटकर दोनों पर गिर गया। चारों तरफ़ खून छिटक गया और दोनों की मृत्यु हो गई। इतने में वहाँ न्यूज़ वाले आ गए। सुरक्षा दल भी आ गया, लेकिन ये हादसा इतना बड़ा था कि सबके होश उड़ गए। एक के बाद एक लाशें निकलने लगी और सरकार गिनती करती रही। रात से सुबह हो गई। पाँच सौ से भी ज़्यादा लोगों की मृत्यु हो चुकी थी। इतने में खेत के ऊपर सूरज की रोशनी पड़ी और बेहोश मलिका को होश आया। उसके पेट में अचानक से दर्द हुआ। वो दर्द से तड़पने लगी और खेत में ही उसकी डिलीवरी हो गई। उसे एक बेटा हुआ। बेटा, <laughs> मेरा बच्चा, लेकिन ये क्या हुआ? चारों तरफ़ इतना हंगामा क्यों है? अपने बेटे को गोद में लेकर मलिका train की पटरी पर आई और ये सब देखकर चौंक गई। वो रमेश को ढूँढने लगी। पुलिस के पास जाकर उसने कहा, आपने मेरे पति को देखा है क्या?
देखिए, हमारे पास बहुत सारे लाश हैं। उन सबको देखकर अपने पति को आइडेंटिफाई करो।
मलिका लाशों के पहाड़ में अपने पति को ढूंढती रही और अंत में उसे रमेश की डेड बॉडी दिखी। मलिका रो पड़ी। एक पुलिस वाले ने उसे सहारा दिया।
देखो, रो मत। तुम्हारे जैसे बहुतों ने अपने परिवार वालों को खोया है। शुक्र करो कि तुम ज़िंदा हो और तुम्हारा बच्चा भी ठीक है।
मलिका ने अपने बेटे के सर पर चुंबन किया। बेटा, तू बिल्कुल अपने बाप पर गया है। <laughs> जिस दिन इतने सारे लोगों की जान गई, उस दिन दुनिया में एक नई जान आई। शायद यही है जीवन का सार, यही है जीवन का मतलब। हम सभी को एक ना एक दिन तो जाना ही है, लेकिन मृत्यु इतनी भयानक होती है, ये किसको पता था। ज़िंदगी दो पल की है दोस्तों, उसे जी भर कर जी लीजिए, पता नहीं कब किसका बुलावा आ जाए। क्लासरूम में टीचर मुकेश स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे थे, तभी क्लासरूम में बदबू फैल जाती है। क्लास में बैठी सभी लड़कियाँ बदबू से परेशान हो जाती हैं। अरे पूनम, क्लासरूम में ये बदबू कहाँ से आ रही है? ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने क्लास में ही सुसु पोटी कर दी हो। हाँ यार, कहीं ऐसा तो नहीं कि ये बदबू टॉयलेट की तरफ़ से आ रही हो। हो सकता है सफ़ाई वाले ने टॉयलेट की सफ़ाई नहीं की हो। हमें इस सफ़ाई वाले की शिकायत ना प्रिंसिपल मैडम से करनी पड़ेगी, वरना ऐसे तो क्लास में बैठना ही दूभर हो जाएगा। पढ़ाई कैसे होगी? क्लास खत्म होने के बाद तीनों लड़कियाँ इस बात की शिकायत करने प्रिंसिपल मैडम के पास जाती हैं। उनकी शिकायत सुनकर प्रिंसिपल सफ़ाई कर्मचारी पप्पू को बुलाती हैं। क्या बात है पप्पू, तुम आजकल टॉयलेट की सफ़ाई नहीं कर रहे हो? क्लासरूम में बदबू फैल रही है, लड़कियाँ पढ़ाई नहीं कर पा रही हैं। हमें स्कूल में साफ़ सफ़ाई का खास ख्याल रखना होगा। अगली बार से मुझे तुम्हारी शिकायत मिली ना तो तुम्हारी सैलरी काट ली जाएगी।
पप्पू हाथ जोड़ते हुए प्रिंसिपल से बोला,
मैडम, मैं तो रोज सफ़ाई करता हूँ, आप चाहे तो चलकर देख लें। उल्टा मैं आपसे शिकायत करने वाला था मैडम।
कैसी शिकायत?
न जाने जेंट्स टॉयलेट में रोज डायपर कौन फेंक जाता है। स्कूल में तो कोई बच्चा भी नहीं है। उस डायपर में सूसू पार्टी लगी होती है। मुझे सफ़ाई करने में उल्टी आ जाती है मैडम।
हम्म ठीक है, चलो मुझे दिखाओ कहाँ पर है डायपर। पप्पू प्रिंसिपल मैडम को जेंट्स टॉयलेट में ले जाता है। प्रिंसिपल के पीछे पीछे सभी लड़कियाँ भी वहाँ आ जाती हैं। प्रिंसिपल और सभी लड़कियों ने वहाँ जाकर देखा तो सच में डस्टबिन में यूज्ड डायपर फेंका हुआ था, जिसमें सुसु पॉटी भी लगा हुआ था। ओ माय गॉड, हमारे स्कूल में डायपर कौन पहनता है?
न जाने कौन पहनता है मैडम जी, लेकिन ये डायपर रोज यहाँ फेंका रहता है।
पप्पू, तुम इस बात का पता लगाओ और जैसे ही पता चले मुझे आकर बताओ।
ठीक है मैडम जी।
सभी लड़कियाँ अपने क्लासरूम में चली जाती हैं। प्रिंसिपल मैडम भी अपने केबिन की तरफ़ जाने लगती हैं। तभी उनके बगल से कक्षा सात के क्लास टीचर मुकेश गुजरते हैं। मुकेश के बगल से गुजरते ही प्रिंसिपल मैडम को बहुत गंदी बदबू आई। ये सुसु पॉटी की बदबू मुकेश के पास से क्यों आ रही है? पता नहीं क्या बात है, मुझे पता लगाना ही होगा। प्रिंसिपल अपने केबिन में चली जाती हैं। सभी लड़कियाँ अपने क्लासरूम में बैठकर क्लास टीचर का इंतज़ार कर रही थी। तभी उनके क्लास टीचर मुकेश क्लास के अंदर आए। मुकेश के क्लास के अंदर आते ही, आरती सुन, क्या है पूनम? मुकेश सर की पैंट को देख कितना फूला हुआ है। ऐसा लग रहा है जैसे उन्होंने डायपर पहन रखा हो। आरती मुकेश टीचर के पैंट की तरफ़ गौर से देखती है। हाँ यार, तू सच कह रही है। जयती उन दोनों के बगल में बैठी थी और उनकी बातें सुन रही थी। हम्म पूनम ठीक कह रही है। ज़रूर वो डायपर वाला टीचर मुकेश सर ही हैं। ये रोज डायपर पहनकर स्कूल आते हैं और डायपर में ही सुसु पॉटी करते हैं। इसीलिए क्लासरूम में इतनी बदबू आती है। दूसरे दिन से मुकेश सर के क्लासरूम में आते ही लड़कियाँ उनका मज़ाक उड़ाने लगी। लड़कियों ने उनका नाम डायपर वाले टीचर रख दिया। अरे, डायपर वाले टीचर आ गए। अरे, हमने तो बच्चों को डायपर पहनते देखा था। ये तो दुनिया के पहले ऐसे क्लास टीचर हैं जो क्लासरूम में डायपर पहनकर आते हैं। इनका बचपना अभी तक नहीं गया। <laughs> सभी लड़कियाँ ज़ोर ज़ोर से हंसने लगती हैं। लड़कियों को अपने बारे में इस तरह की बातें करते देखकर मुकेश सर बहुत शर्मिंदा हो गए। उन्होंने अपनी गलती छिपाने के लिए लड़कियों को सजा के तौर पर बेंच पर खड़ा कर दिया और उन्हें डांटते हुए बोले,
तुम लोगों को अपने ही क्लास टीचर का मज़ाक उड़ाते हुए शर्म आनी चाहिए। क्या मैंने तुम लोगों को यही संस्कार दिए हैं? अब तुम सब सारा दिन बेंच पर खड़ी रहो।
बेचारी लड़कियाँ सारा दिन बेंच पर खड़ी रहीं, स्कूल की छुट्टी होने के बाद। यार, ये मुकेश सर तो बड़े खराब है। एक तो चोरी ऊपर से सीना चोरी, खुद क्लासरूम में डायपर पहन कर आते हैं, डायपर में सुसु पोटी करते हैं। उल्टा हमें ही सारा दिन बेंच पर खड़े होने की सजा सुना दी। उनकी इस हरकत से हमें कितनी परेशानी हो रही है, ये बात उन्हें कौन बताएगा? हमें ना कुछ करना ही होगा। हमें ये बात प्रिंसिपल मैडम को बतानी होगी। प्रिंसिपल मैडम ही इसका उपाय ढूंढेंगी। लेकिन प्रिंसिपल मैडम हमारी बात पर विश्वास कैसे करेंगी? अगर उन्होंने हमारी बात नहीं मानी तो उन्हें ये बात बताने से पहले हमें इस बात का सबूत इकट्ठा करना होगा कि मुकेश सर ही डायपर वाले टीचर हैं। हम ऐसे ही किसी पर आरोप नहीं लगा सकते।
हम्म तो ठीक है, क्लास खत्म होने के बाद हम सब पप्पू के पास चलेंगे। जयती और पूनम दोनों एक साथ बोलती हैं, ठीक है। क्लास खत्म होने के बाद तीनों लड़कियाँ सफ़ाई कर्मचारी पप्पू के पास जाती हैं। पप्पू, तुम्हें हमारा एक काम करना होगा।
कैसा काम बिटिया?
हमें शक है कि हमारे class teacher Mukesh sir diaper पहनते हैं, तुम्हें इस बात का पता लगाना होगा। बेचारी लड़कियाँ सारा दिन बेंच पर खड़ी रहीं, स्कूल की छुट्टी होने के बाद। यार, ये मुकेश सर तो बड़े खराब है। एक तो चोरी, ऊपर से सीना चोरी, खुद क्लासरूम में डायपर पहन कर आते हैं, डायपर में सुसु पोटी करते हैं। उल्टा हमें ही सारा दिन बेंच पर खड़े होने की सजा सुना दी। उनकी इस हरकत से हमें कितनी परेशानी हो रही है, ये बात उन्हें कौन बताएगा? हमें ना कुछ करना ही होगा। हमें ये बात प्रिंसिपल मैडम को बतानी होगी। प्रिंसिपल मैडम ही इसका उपाय ढूंढेंगी। लेकिन प्रिंसिपल मैडम हमारी बात पर विश्वास कैसे करेंगी? अगर उन्होंने हमारी बात नहीं मानी तो? उन्हें ये बात बताने से पहले हमें इस बात का सबूत इकट्ठा करना होगा कि मुकेश सर ही डायपर वाले टीचर हैं। हम ऐसे ही किसी पर आरोप नहीं लगा सकते। हम्म तो ठीक है। क्लास खत्म होने के बाद हम सब पप्पू के पास चलेंगे। जयती और पूनम दोनों एक साथ बोलती हैं, ठीक है। क्लास खत्म होने के बाद तीनों लड़कियाँ सफ़ाई कर्मचारी पप्पू के पास जाती हैं। पप्पू, तुम्हें हमारा एक काम करना होगा।
कैसा काम बिटिया?
हमें शक है कि हमारे class teacher Mukesh sir diaper पहनते हैं। तुम्हें इस बात का पता लगाना होगा।
लेकिन मैं इस बात का पता कैसे लगाऊँगा?
तुम्हें मुकेश सर पर नज़र रखनी होगी। जब भी वो बाथरूम आए तो तुम्हें छिपकर उन्हें देखना होगा और जब वो डायपर डस्टबिन में फेंक रहे होंगे तब तुम्हें उनकी वीडियो बनानी होगी।
लेकिन मेरे पास तो मोबाइल फ़ोन है ही नहीं, मैं वीडियो कैसे बनाऊँगा?
कोई बात नहीं, तुम मेरा फ़ोन रख लो और इसी फ़ोन से वीडियो बनाना।
लेकिन मुझे वीडियो बनाना भी नहीं आता है।
वीडियो बनाना मैं तुम्हें सिखाऊँगी। जयती पप्पू को अपना मोबाइल फ़ोन देती है और उसे वीडियो बनाना सिखाती है। उसके बाद सभी लड़कियाँ क्लासरूम में चली जाती हैं। मुझे तो मुकेश सर पर ही शक है। हाँ यार, उनके क्लास में आते ही बदबू फैल जाती है। उधर पप्पू अब जेंट्स टॉयलेट के बाहर हर वक्त खड़ा रहता और मुकेश सर पर नज़र रखने लगा।
मुकेश सर इधर ही आ रहे हैं, मुझे आज इनकी वीडियो बनानी ही होगी हाँ।
पप्पू टॉयलेट के बाहर खड़ा था और मुकेश सर फुर्ती से टॉयलेट के अंदर चले जाते हैं। पप्पू टॉयलेट के बाहर से उन्हें छिपकर देख रहा था। उस दिन सचमुच पप्पू ने मुकेश सर को अपना यूज्ड डायपर डस्टबिन में फेंकते हुए देख लिया। पप्पू ने मुकेश सर का डायपर डस्टबिन में फेंकते हुए वीडियो बना लिया। उसके बाद जब स्कूल की छुट्टी हो गई तब पप्पू, पूनम, आरती और जयती के पास गया और बोला,
बिटिया, तुम लोग ठीक कह रहे थे, मुकेश सर डायपर पहनकर स्कूल आते हैं।
क्या आपने उन्हें डायपर फेंकते हुए देखा?
हाँ सिर्फ़ देखा ही नहीं, मैंने वीडियो भी बना लिया है हाँ।
पप्पू उन लड़कियों को वो वीडियो दिखाता है जिसमें मुकेश सर डस्टबिन में अपना यूज़ डायपर फेंक रहे थे।
हम्म हमारा शक सही निकला। अब हमें ये सबूत कल प्रिंसिपल मैडम को दिखाना होगा। हाँ हाँ हम ऐसा ही करेंगे। रोज रोज हमें कितनी बदबू बर्दाश्त करनी पड़ती है। लेकिन उससे पहले हमें मुकेश सर को रियलाइज़ करवाना होगा कि वो कितना गलत कर रहे हैं। विद्या के मंदिर में गंदगी फैला रहे हैं। दूसरे दिन तीनों लड़कियाँ स्कूल आई और क्लासरूम में जाकर बैठ गई। कुछ देर के बाद मुकेश सर क्लास में आए। उन्हें देखकर तीनों लड़कियाँ आपस में खुसुर फुसुर करने लगी।
पूनम, आरती और जयती, तुम तीनों आपस में क्या बातें कर रही हो? तुम लोगों का पढ़ने में मन नहीं लगता है?
सर, हमारा पढ़ने में तो बहुत मन लगता है, लेकिन जैसे ही आप क्लासरूम के अंदर आते हैं ना ना जाने कहाँ से बदबू का झोंका आता है और हमारा ध्यान भटक जाता है।
क्या कहना चाहती हो तुम? मेरे आने से बदबू आती है।
हाँ सर, बहुत गंदी बदबू आती है और ये बदबू पूरी क्लास महसूस करती है। क्यों लड़कियों, मैं ठीक कह रही हूँ ना? हाँ हाँ।
तुम लोग कितनी बदतमीज हो। अपने टीचर के साथ ऐसा व्यवहार करना तुम्हें शोभा देता है।
और आप जो कर रहे हैं, वो एक टीचर को करना शोभा देता है क्या?
मैं क्या कर रहा हूँ? मैंने ऐसा क्या कर दिया है?
वो तो आपको प्रिंसिपल मैडम बताएँगी। तभी सभी लड़कियाँ प्रिंसिपल मैडम से मिलने उनके कमरे में पहुँची। क्या बात है? जयती आरती पूनम, तुम सब लड़कियाँ आज पढ़ाई छोड़कर यहाँ कैसे? मैडम, हमें पता चल गया है कि हमारी क्लास में गंदी बदबू कहाँ से आती है और डायपर पहनकर स्कूल कौन आता है। कौन है वो? मुकेश सर। अपने क्लास टीचर पर इतना गंदा आरोप लगाने से पहले कुछ सोच लो। अगर ये आरोप गलत निकले तो तुम लोगों को स्कूल से निकाला जा सकता है। मैडम, हम ये आरोप यूँ ही नहीं लगा रहे हैं। हमारे पास इस बात का पक्का सबूत है। कैसा सबूत? जयती प्रिंसिपल मैडम को वो वीडियो दिखाती है जिसमें मुकेश सर डस्टबिन में अपना यूज्ड डायपर फेंकते हुए कैमरे में कैद हो गए थे। ओह तो ये बात है। ठीक है, तुम लोग जाओ, मैं देखती हूँ। सभी लड़कियाँ क्लासरूम में चली गईं। उसके बाद प्रिंसिपल मैडम ने मुकेश सर को अपने केबिन में बुलाया।
यस मैडम, आपने मुझे बुलाया?
हाँ अंदर आइए मुकेश जी।
जी मैडम।
मुकेश सर कुर्सी पर बैठने वाले थे कि प्रिंसिपल मैडम ने उन्हें खड़ा रहने के लिए कहा। नहीं नहीं, आप खड़े रहिए। मुकेश सर को बहुत बेइज्जती महसूस हुई, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं कहा। मुकेश जी, आप स्कूल में डायपर पहनकर आते हैं और उसी में सुसु पॉटी करते हैं। इस गंदी हरकत के लिए आपको एक सप्ताह के लिए सस्पेंड किया जाता है।
नहीं मैडम, ये झूठ है। मैं मैं डायपर नहीं पहनता हूँ।
अच्छा तो ये क्या है? प्रिंसिपल मैडम ने टीचर मुकेश को डस्टबिन में यूज़ डायपर फेंकते हुए उनका वीडियो दिखाया। वीडियो देखते ही टीचर मुकेश के तो होश ही उड़ गए।
मुझे माफ़ कर दीजिए मैडम, दरअसल मेरा पेट हमेशा खराब रहता है। मुझे बार बार टॉयलेट जाना पड़ता था, इसलिए मैंने डायपर पहनना शुरू कर दिया था।
आपको पता है आपकी इस हरकत से स्कूल के स्टूडेंट्स पर क्या असर पड़ेगा? हम बच्चों को स्वच्छ रहना क्या इसी तरह से सिखाएँगे?
सॉरी मैडम, आगे से ऐसा नहीं होगा।
आप एक सप्ताह की छुट्टी लीजिए और किसी अच्छे डॉक्टर से अपने पेट का इलाज कराइए, नहीं तो हमें जबरन आपको सस्पेंड करना पड़ेगा।
ठीक है मैडम।
टीचर मुकेश ने एक सप्ताह की छुट्टी ली और डॉक्टर के पास जाकर अपना इलाज करवाया। एक सप्ताह के बाद जब टीचर मुकेश स्कूल आए, क्लासरूम में आते ही उन्होंने सभी बच्चों को कहा।
बच्चों, मेरी वजह से तुम लोगों को बहुत परेशानी हुई है। हो सके तो मुझे माफ़ कर देना। मैंने अपने पेट का इलाज करा लिया है और अब मैं कभी भी डायपर पहनकर स्कूल नहीं आऊँगा।
मुकेश ने प्रिंसिपल मैडम और सफ़ाई कर्मचारी पप्पू से भी अपनी गलती की माफ़ी मांगी।